अस्सलामुअलैकुम। अच्छा, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि nums के रोल नंबर स्लिप्स, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे और nums के टेस्ट के मतलब टेस्ट कब है और कौन-कौन से past papers आपको करने चाहिए और ये nums के हिसाब से आप किस तरह एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है कि nums के स्लिप्स जो हैं वो वेबसाइट पर अपलोडेड हैं, ठीक है, वो अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। आप जो है nums के वेबसाइट में जाकर अपना स्लिप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आप nums का वेबसाइट में सिंपली आप गूगल में nums लिख दें, वहाँ पर डायरेक्टली आपके पास न्यू अनाउंसमेंट आ जाएगा, ठीक है। आप न्यू अनाउंसमेंट पे क्लिक करेंगे तो वो आपको डायरेक्टली उसी पेज पे ले जाएगा जहाँ पर आपका स्लिप प्रेजेंट है। अगर ये तब भी आपको नहीं मिलता तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। सेकंड बात यह है कि nums क्या है, ठीक है। nums का पूरा एब्रीवेशन है national university of medical science, ठीक है। ये nums के थ्रू, ये मतलब टोटली प्राइवेट है, ठीक है, प्राइवेट है। और प्राइवेट इस सेंस में है कि nums के अंदर बहुत सारे Colleges आते हैं, ठीक है। इसका टेस्ट पास पास करने के बाद पहले तो इसका टेस्ट होगा जो कि तीन सितंबर को है, ठीक है, तीन सितंबर दो हज़ार तेईस इसका टेस्ट है। और इसके लिए आपको past papers पढ़ने चाहिए। Past papers आप अगर आपके पास नहीं हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, past papers आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और हमारा जो एच एस सी वाला ग्रुप है वहाँ पर भी मैंने जो है काफ़ी चीज़ें बता दी थी nums के बारे में, आ, फिर भी आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा past papers के अलावा आपको इम्पोर्टेंट चैप्टर्स, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप हर चैप्टर को या हर टॉपिक को पढ़ सकें, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि आप इम्पोर्टेंट चैप्टर्स को पढ़ लें, जो भी काम की चीज़ें होंगी वो आपको काम आ जाएंगे, ठीक हो गया। इसके अलावा nums, मैंने कहा था कि ये जो प्राइवेट है इसके अंदर बलूचिस्तान की बात मैं करूं पहले, ठीक है, तो बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स पहले nums का टेस्ट होगा, उसका रिज़ल्ट आएगा, यही रिज़ल्ट आप जमा करते हैं दोबारा कहाँ पे, ये रिज़ल्ट आप जमा करते हैं qims में, Quetta institution of medical science. ये qims में आप दोबारा फॉर्म लेकर qims में अपना डॉक्यूमेंट जमा कर देते हैं, फिर एक लिस्ट आती है, फिर उसके मुताबिक आपके क्या होते हैं, सिलेक्शन होती है।
ठीक हो गया, ये कैटेगरी ये होगा। इसमें दो कैटेगरी आते हैं, एक तो फुल प्राइवेट है, एक उस है जिसको हम कहते हैं, ठीक है, सेम मतलब आप ये कह सकते हैं कि वहाँ पर सब्सिडाइज कैटेगरीज है। सब्सिडाइज्ड सब्सिडाइज कैटेगरी का मतलब ये है कि हर डिवीज़न के सीट्स होते हैं, ठीक है, डिवीज़न के, याद रखें ये बात, डिवीज़न के सीट्स होते हैं और हर डिवीज़न के कितने हैं वो तो अलग बात है। डिवीज़न में कुछ क्राइटेरिया दिए होते हैं, क्योंकि अब इस टाइम क्या आ, मतलब नया क्राइटेरिया क्या है, क्या आएगा मुझे नहीं पता। लास्ट ईयर क्राइटेरिया ये था कि उसके जो स्टूडेंट है उसके पेरेंट्स की आ, मतलब कुल आमदनी जो है वो पचास हज़ार से कम हो पर मंथ, तो उसके लिए स्लिप वगैरह डीसी से बना के लाना होता है। फिर ये स्लिप आप अपने फॉर्म के साथ जमा करते हैं, थोड़ा बहुत इन्वेस्टिगेशन होती है, फिर आपका मेरिट सब्सिडाइज कैटेगरी में होता है। अगर आपकी सिलेक्शन हो गई इसमें तो आपको हाफ फीस देना पड़ता है, यानी हाफ से भी थोड़ा कम देना पड़ता है, ठीक है। इसको सब्सिडाइज कैटेगरी कहते हैं। अब अगर आपको सब्सिडाइज कैटेगरी समझ नहीं आ रहा तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हम आपको सारा डिटेल समझा देंगे। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसके मुताबिक इससे आप लोग पास पेपर भी ले सकते हैं, ठीक हो गया। और ये रही nums की थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन। इसके अलावा nums की जो स्लिप हैं वो अपलोडेड हैं चैनल मतलब वेबसाइट पे स्लिप्स आ गई हैं, आप वहाँ से अपना स्लिप जो है वो डाउनलोड कर लें।